सानी देओल ने अपनी कमजोरी के बारे में बात की है सानी देओल ने इतने सालों तक ये बात छिपाए रखी लेकिन अब जब वो सक्सेस्फुल हो गए हैं और उन्होंने गदर टू से भी प्रूफ कर दिया है तो उन्होंने बताया कि आखिर बतौर आक्टर कैमरा के सामने डायलोग्स बोलना उनके लिए कितना तफ था सानी देओल के जो डायलोग्स वाइरल होते हैं जिन पर सीटिया और तालिया बशती है उन डायलोग्स को पढ़ने में याद करने में सानी देओल को बहुत दिक्कत होती थी बच्पन से Sunny Deol dyslexic थे उन्हें शब्द और sentences समझ ही नहीं आते थे उनकी इस बिमारी के कारण स्कूल में तो उन्होंने बहुत problems जेली ही लेकिन जब वो actor बन गए तब और ज़ादा problem जेली ना सिर्फ उनने पढ़ने में दिक्कत होती थी बलकि जब वो अपने dialogues पढ़ नहीं पाते थे ठीक से बोल नहीं पाते थे तो लोग उनका मजाक उड़ाते थे Sunny Deol ने बताया कि dyslexia के कारण में पढ़ नहीं पाता था dialogues और लोग कहते थे ये किस duffer आदमी को ले लिया फिल्म में Sunny Deol ने कहा कि क्योंकि dyslexic हूँ मुझे पढ़ने में टाइम लगता है याद करने में टाइम लगता है इसलिए शुरू से ही मैं अपने dialogues पढ़ने में वक्त लेता हूँ और मुझे अपनी script हिंदी में मिलती है कुछ इस तरीके से Sunny Deol ने धीरे-धीरे इस कमजोरी पर काम किया और आज वो कमजोरी उनकी ताकत है Sunny Deol के सिर्फ action scenes ही नहीं बलकि जब वो screen पर और camera पर जोरदार भारी आवाज में dialogues बोलते हैं तो लोगों के wrong टे खड़े कर देते हैं